हेलो फ्रेंड्स एक बर फिर हरलिव सिंग मैं आपका स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे और आज मैं आपको लेके जाओंगा रस्वागडी यह है मेरा होटल काटमांडू में यहां से हम सुबा सुबा निकले हैं रस्वागडी की दरफ और यह होगा मेरा र रोड्स गड्डे दस किलोमेटर बाद ही काटमांडू से रोड्स बहुत खराब हो जाती हैं लेकिन अभी भी यह रोड्स ठीक हैं और यह देखिए आप काटमांडू टॉप से काटमांडू बहुत ही highly populated city है नेपाल की और यह देखिए roads खराब हो गई है लेकिन अभी भी यह रोड अच्छी है क्योंकि इसके बाद road और भी ज्यादा खराब हो जाएंगी मैंने साचपास किया हुआ है जो कि इंडिया की most difficult road है लेकिन यह road उससे भी ज्यादा difficult है लेकिन अच्छी बात यह है कि यहाँ पे नजारे बहुत अच्छे हैं बहुत ही सुन्दर पहाण है बहुत ही सुन्दर जहने है specially यह वाला waterfall जहाँ पे natural swimming pool है बहुत मंतर डुपके लगाने का लेकिन लगा नहीं पाया क्योंकि time की कमी थी और यह हम आ गए है long tongue national park यह वहाँ का बहुत ही popular national park है क्योंकि यहाँ पे लोग ट्रेकिंग करने के लिए आते हैं लेकिन उसके लिए अलग से permit बनवाना पड़ता है उसके आसपास road फिर भी थोड़ी सी ठीक थी क्योंकि वह army maintain करती है Google आपको बताएगा कि आप 6 गंटे में वहाँ पहुन जाओगे लेकिन आपको लगेंगे कुल मिलाके 12 गंटे क्योंकि road बहुत खराब है आपको बीच में बार बार रुपना पड़ेगा मैं भी रुखके वेट कर रहा हूँ लेकिन फाइनली आठ वजे यह रक्षवा गड़ी का चेक पोस्ट है और सुबह सुबह मौर्णिंग में मैंने यह वीडियो गनाई अपने होटल की यह हमारा होटल है वहाँ पे जहां पे खाना भी फ्रीदा रूम के साथ और होटल का नाम है हिल्टन व्यू नाम फाइफसर वाला है और हम अप सुबह निकल चुके हैं चाइना बॉर्डर की तरफ हमापस पासपोर्ट भी नहीं है हमापस पर्मिट भी नहीं है लेकिन हम कोशिश करेंगे कि हम चाइना के अंदर आपको लेके जाएं हमें लोगों ने बोला है कि वहा लाती हुई चाइना में रोड बोट अच्छी है नेपाल में रोड बहुत बुरी है इसको नहीं पता इसको पता चलने वाला है कि एसी गाड़ी की बाट लगने वाली है नेपाल में रोड के नाम पे कुछ भी नहीं है चाइना में रोड बोट अच्छी है मैंने रिक्वेस करी थी आर्मी ऑफिसर से तो अब हम जा रहे हैं चाइना के अंदर बिना पासपोर्ट और बिना पर्मिट के और यह देखिए चाइना के अंदर का नजारा प्रॉपर पार्किंग स्पेस है बहुत बड़ी रोड है वेल मेंटेंड है बहुत ही अच्छा इंफ्रास्रक्टर है मैंने नोट चेंज कर वा ली है यह चाइनीज करणसी है और यहां पर मैं ब्रेकवास्ट कर रहा हूं अब चाइना के अंदर बैट के अराम से और अब हम आये हैं सूपर मार्किट के अंदर, यहां से अपने फेंड्स के लिए अपने लेटिस के लिए गिफ्ट लेंगे, यह सब चिकन, मटन, फिश, यह चाइना की सूपर मार्किट है, जहां पर आपको खाना बहुत ही सस्ता मिलेगा, हर चीज यहां पर बहुत सस्ती है एस कंपेर टो इंडिया या नेपाल, बहुत ही ज़दा सस्ता है, जो भी पैसे मैंने चेंज कर वाई ते सब मैं खर्च कर चुका हूँ, जो भी ले रहा हूँ, बुझे और लेने का मन कर रहा है, यह मैंने शॉपिंग करी है, और एक बैक और मैंने बड़ा वाला लिया है, और अब मैं तयार हूँ वापसी पोख्रा जाने के लिए, और फिर से वो ही खराब रोड पर जाना पड़ेगा, सिरफ बिदूर के आसपास रोड अच्छी है, या आखरी या पहला होटल है, और मैं पोख्रा जा रहा हूँ, सिरफ काटमांडू चे पोख्रा वाला हाईवे अच्छ पर जाना पर जाना पर जाना पर अच्छी पोख्रा जाना, सिरफ बिल्कुल जाना, सिरफक्रार के लिए नहीं है।